नमस्कार दोस्तों, Stock Market Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज जो कंपनी हम कवर कर रहे हैं उस कंपनी की लिस्टिंग जुलाई 2020 में हुई है, जिसे अभी तक तीन साल भी नहीं हुए हैं Stock Market में लिस्ट होकर, और रिटर्न आपके सामने है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं 218% का रिटर्न तीन सालों में कंपनी दे रही है। और वहीं पिछले लास्ट वन ईयर की बात की जाए तो 100% का रिटर्न देखने को मिलता है। दोस्तों कंपनी का फाइनेंशियल ट्रेंड भी आप देख सकते हैं और इससे इतना ज़रूर समझ में आता है कि कंपनी अच्छे खासे ईयरली सेल्स ग्रोथ दे रही है और रिवेन्यू भी इनके अच्छे खासी अच्छे खासे नंबर के साथ बढ़ रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं। तो चलिए इस कंपनी का फाइनेंशियल भी डिटेल में देख लेते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो क्वार्टरली परफॉर्मेंस को देखा जाए तो देख सकते हैं दिसंबर 2020 में नेट सेल्स 7.03 करोड़ की रही, जो कंसिस्टेंटली ग्रो करके 7.65 करोड़ तक हुई। Then after जून 2021 में 9.60 करोड़ एंड सितंबर 2021 में 10.19 करोड़ की हो गई और दिसंबर 2021 तक 11.97 करोड़ की देखने को मिलती है। तो बहुत ही अच्छी खासी ग्रोथ इनके सेल्स रेवेन्यू में होते हुए देखने को मिल रही है। इस कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, थर्टी टू फोर्टी परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया माना जाएगा। क्वार्टरली नेट प्रॉफिट भी देखा जाए तो देख सकते हैं एवरी क्वार्टर दिसंबर 2020 में 2.79 करोड़ की कंपनी की नेट प्रॉफिट रही है। Then after 3.16 crore हुई और उसके बाद 4 crore, then again 3.06 crore and December 2021 में 3.90 करोड़ की, जो कि बहुत ही बढ़िया मोमेंटम के साथ आगे बढ़ रही है। Yearly profit and loss statement देखा जाए तो देख सकते हैं पिछले पाँच सालों में कंपनी की 2 करोड़ की सेल्स रेवेन्यू 2021 तक 24 करोड़ तक पहुंच चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो काफ़ी शानदार तरीके से कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। एंड वहीं नेट प्रॉफिट देख सकते हैं, जीरो नेट प्रॉफिट वाली कंपनी 2017 में थी और 2021 तक पहुंचते पहुंचते 8 करोड़ की कंपनी ने नेट प्रॉफिट दिखाई है अपने प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो फाइनेंशियल डेटा कंपनी का बहुत ही अच्छा प्रेजेंट कर रहा है इस कंपनी के सेल्स परफॉर्मेंस एंड प्रॉफिट को। जी हाँ फ्रेंड्स, इसी के साथ कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी आप देख सकते हैं। वन ईयर की सेल्स ग्रोथ को देखा जाए तो 193.5% की सेल्स ग्रोथ देखने को मिलती है। एंड वहीं कंपाउंडेड थ्री ईयर का सेल्स ग्रोथ देखा जाए तो 91.46% का सेल्स ग्रोथ देखने को मिलता है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 1088% की प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी दिखा रही है पिछले एक सालों की। जी हाँ फ्रेंड्स, और वहीं थ्री इयर्स में देखा जाए तो 425% की प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी शो कर रही है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। जी हाँ फ्रेंड्स, वहीं रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो पास्ट वन ईयर की रिटर्न ऑन इक्विटी 122% है एंड थ्री इयर्स की 108% की रिटर्न ऑन इक्विटी देखने को मिलती है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी देखिए, ये भी ज़बरदस्त आपको देखने मिलेगा, 163% की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखने को मिलती है। और वहीं तीन सालों की बात करें तो 149% के around return on capital employed company show कर रही है। तो ये सारे पैरामीटर्स कंपनी को बहुत ही अच्छे खासे मोमेंटम के साथ आगे बढ़ाते हुए देखने को मिल रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, और आगे इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी इस कंपनी का देखते हैं, 529.35 टाइम्स देखने को मिलता है। दोस्तों इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन देना चाहूँगा आपको, जो आपकी फाइनेंशियल नॉलेज को थोड़ी सी ज़रूर बढ़ाने में हेल्प करेगी। दोस्तों इंटरेस्ट कवरेज रेशियो वो रेशियो होता है जो यह दर्शाता है कि कंपनी कितनी बढ़िया तरीके से अपने डेप्ट के ऊपर जो भी इंटरेस्ट एक्सपेंस चार्ज हो रहा है उसका पेमेंट बड़ी आसानी से कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। जी हाँ friends, generally interest coverage ratio तीन के ऊपर रहेगा तो वो अच्छा माना जाता है, और अगर वहीं interest coverage ratio less than one का हो तो ये समझ कर चलिए कि कंपनी को काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रहा है अपनी डेप्ट्स को पे करने में, जिससे कंपनी इन फ्यूचर आगे जाके दिवालिया भी हो सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसलिए इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी एक इंपॉर्टेंट रेशियो माना जाता है। किसी भी स्टॉक की एनालिसिस करने में ये बहुत हेल्पफुल होता है। अब बात करें कंपनी की प्रमोटर्स होल्डिंग की, तो देख सकते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग 62.45% से कम प्रमोटर्स ने होल्ड किया है इस कंपनी में, एंड वहीं पब्लिक की होल्डिंग 37.55% की देखने को मिलती है। प्रमोटर्स की होल्डिंग में गिरवी कुछ भी नहीं है, प्लेस परसेंटेज जीरो है। सो दोनों ही बढ़िया है। जी हाँ फ्रेंड्स, फिलहाल एफ आईज़ और डी आईज़ ने इस स्टॉक में अपनी होल्डिंग नहीं रखी है। और आगे बात करें कंपनी के कॉर्पोरेट एक्शन को देखा जाए तो कंपनी डिविडेंड भी अच्छा खासा दे रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, कैपिटल एप्रिसिएशन के साथ साथ डिविडेंड मिले तो बहुत ही अच्छी बात है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस कंपनी का आप डिविडेंड यील्ड देख सकते हैं, आगे मैं बात करूंगा, जो कि चार से पाँच परसेंट का निकल के आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, और आप डिविडेंड परसेंटेज भी देख सकते हैं। तो इस तरह की कंपनी डिविडेंड भी अच्छी खासी दे रही है। और वहीं आपको बता दूं कि कंपनी ने 2021 में दो बार बोनस भी दे चुकी है। जैसे कि देख सकते हैं थ्री रेस टू वन का एक बार बोनस दिया था और वहीं वन रेस टू वन से भी बोनस दिया हुआ है। अदरवाइज़ कंपनी का प्राइस आज काफ़ी और ज़्यादा देखने को मिलता था। सो फ्रेंड्स, यह कंपनी 500 करोड़ से भी कम मार्केट कैप वाली है, जिसकी मार्केट कैप 403 करोड़ की एट प्रेजेंट है और करंट प्राइस तीन सौ चालीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है। 52 वीक हाई देखा जाए तो चार सौ चौंतीस रुपये का है एंड इस स्टॉक का 52 वीक लो 85 रुपीज़ का था। स्टॉक के पीई की बात करें तो 28.6 टाइम्स पी देखने को मिलता है और वहीं डिविडेंड यील्ड देख सकते हैं 4.78% का। तो फिलहाल कंपनी ग्रोथ के साथ अच्छे खासे डिविडेंड भी दे रही है। जी हाँ friends, sales growth and profit growth को देखा जाए तो ज़बरदस्त है, ऑलरेडी हमने इस पर डिस्कशन कर लिया। तो कंपनी के पास कुल कैश 6.19 करोड़ का है एट प्रेजेंट। कंपनी की टोटल एसेट्स को देखा जाए तो 18.1 करोड़ की टोटल एसेट्स देखने को मिलती है। जीरो डेप्ट कंपनी है, ये बहुत ही अच्छी बात है एक माइक्रो कैप कंपनी के लिए। रिजर्व भी देख सकते हैं कंपनी का 3.14 करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व है। और इंडस्ट्री का पी देख सकते हैं तो फ्रेंड्स इंडस्ट्री के पी से भी कम इस स्टॉक का पी है, जो कि 28.6 का पी था। तो दोस्तों कंपनी का नाम है ksolves India लिमिटेड। 2014 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। आईटी सेक्टर की एक बढ़िया माइक्रो कैप कंपनी है, ये आप समझ लीजिए। सर्विस भी आप देख सकते हैं, कंपनी एंगेज है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, एंटरप्राइज सोल्यूशन प्रोवाइड करती है और आईटी सोल्यूशन प्रोवाइड करती है। जो इनकी सर्विसेज लेते हैं वो सेक्टर वाइज बात करें तो real estate, e commerce, finance, telecom, health care और एटसेट्रा कई सारे इंडस्ट्रीज़ को कंपनी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है। एज पर फाइनेंशियल ईयर 2021 के हिसाब से कंपनी का रेवेन्यू ब्रेकअप देखा जाए तो as per segment wise breakup देखते हैं तो सर्विसेज सेक्टर से कंपनी को 93% की रेवेन्यू आती है एंड वहीं प्रोडक्ट एंड कस्टमाइजेशन से 7% की। कंपनी के प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप को देखते हैं तो सेल्स फोर्स सेल्स फोर्स क्लाउड से 34% की, big data, machine learning and AI से 26% की, ओडो 17%, वेब एप्लीकेशन से 16% एंड मोबाइल एप्लीकेशन से 7%। एज पर जियोग्राफिकली डेटा के हिसाब से देखा जाए तो इंडिया से कंपनी को मात्र 12% की रेवेन्यू जनरेट होती है, यानी कंपनी बाहर के देशों में अच्छा खासा बिजनेस कर रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। यूरोप से 7%, नॉर्थ अमेरिका से 77%, साउथ अमेरिका से 7%, ऑस्ट्रेलिया से 1% एंड एशिया से 2% की रेवेन्यू कंपनी को आती है। सो फ्रेंड्स, ये हमने डिटेल में देखा इस कंपनी के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कंपनी का सेल्स फिगर बहुत कुछ अच्छा दर्शा रहा है कंपनी के बारे में और साथ ही साथ कंपनी एक लो डेप्ट कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी होते हुए कंपनी के ऊपर कोई कर्जा नहीं है और साथ ही इनका इंटरेस्ट कवरेज रेशियो बहुत ज़बरदस्त है, से 500 टाइम से भी ज़्यादा का देखने को मिलता है, जो कि अच्छी बात है। सो फ्रेंड्स, ksolves India लिमिटेड इस कंपनी को आप अपने रडार पर ज़रूर रखिए। फिलहाल भी कंपनी का पी जो है इंडस्ट्री के पी से कम चल रहा है। सो फ्रेंड्स, इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म की होल्डिंग में आपको अच्छे मल्टी बैगर रिटर्न ये कंपनी जरूर दे सकती है, जैसे अभी एट प्रेजेंट दे रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, हर साल पैसा एटलीस्ट डबल करके कंपनी दे रही है। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आज की यह वीडियो डिटेल एनालिसिस के साथ आपको ज़रूर पसंद आई हो। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ अगर Stock Market चैनल पर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पर भी हिट जरूर करें ताकि कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।